गुट अप्टर नौन तो अलव यू आज हम लोग एंचियाटी प्रणाम्य एक्सराइज 1 2.1 का क्लास 10 का कोश्चेन नमबर फॉस्ट लेकर रहा है आप लोग को मालम को कि इस कोश्चेन में क्यों एक एक्सराइज में एक नहीं कोश्चन है और इस कोश्चन की छे ऐसे दिये गया है और यह का क्या रहा है उसको अच्छे समझेए यह आप लोगा ग्राफ जिस तरीके से दिया गया है कि यह हम लोग जानते हैं वहासा मैं आप लोग को रफ करके बदाद रहा हूं कि यह एक्स एक्सिस और यह एक्स एक्सिस और यह वाई एक्सिस और यह वाई डेस एक्सिस और यहाँ परोता ओरजीन यानि कि केंद्र बिन्दू इधर हम लोग पोजेटीव इधर भी पोजेटीव वाई के उपपर और भठकर को लोग पोजेटीव और होजेटल को लोग पुझेटिव करते हैं और इधर को हम लोग निगेटिव करते हैं यानि कि यह आप लोग समझ गया होंगे और यहां को जब बात आ रही है तो यह हम लोग को PX में जो है नमबर ऑफ जीरो बताने हैं तो नमबर ऑफ जीरो जो है कि यह X-axis पर कट कितने बार रहा है एकस एकस पर कट कितने बार रहा है उनको number of cut बताने हैं intersect कितने बार कट रहा है तो यह जो axis एकस पर एक बार भी कुछ नहीं कट रहा है जब नहीं कट रहा है तो इसका हम लोग कहने जो को एंटरसेक्टिंग नहीं हो रही है अब इसी जैसे हम लोग question number two पर बात कर रहे हैं, तो x-axis, केवल x-axis वाला बात करेंगे, यनि ये वाल राइन का बात करेंगे, केवल इस वाले राइन का, इस पर कितने बार कटा है, केवल एक बार, तो हम लो लिखेंगे, the number of zeros is one, number of zeros is one, intersect the x-axis at only one point, कितने point पर कटा हुआ है, तो एक point पर कटा हुआ है, यहाँ पर देखा जाए, तो थर्ड़ ओले question में, एक, दो, तीन, यहाँ पर तीन बार कट रहे हैं, यहाँ पर तीन बार कट रहे हैं, यह नि नमबर of zero is three, intersect x-axis at the three point, यह तीन points पर कटे हुआ है, वही question number four पर आते हैं, तो यह एक और यह दो, इससे मदलब नहीं है कि negative में है, कि positive में है, इससे लोगों कोई मतलब नहीं है, यह 1-axis-axis पर कटने कितने बार रहे हैं, तो एक और दो, कितने बार कट रहे हैं, तो नमबर of zero is two intersect x-axis at two points, इस पर कितने बार में कटा है, दो points में, थार्ड वाले इस पर देखते हैं, फिर तो आले question पर, यहां पर देखा जाया है बात को, तो एक, दो, त्रीन, चार, चार बढ़ कटे हैं, तो लोग लिखेंगे, तो नमबर of zeros is four intersect x-axis at four points, कितने points पर कटा है, four points पर, यहां पर तो आप लोग असानी से देख लीजिए, आई थिंक कि आप लोग को यह बढ़िया से समझ में आ गया होगा, तो आप लोग स्कीर सोट चाहें, तो ले ले,